नमस्कार प्यारे बच्चों। बच्चों हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर खत्म कर लिया है, सेकंड चैप्टर खत्म कर लिया है, थर्ड चैप्टर खत्म कर लिया है और फोर्थ चैप्टर जैसा कि आप जानते हैं इस सेशन से हट चुका है, लेकिन नेक्स्ट सेशन में आएगा, तो मैं फिर भी आप लोगों को इस सेशन में ये चैप्टर करा के दूंगा, ठीक है। लेकिन मैंने क्या शर्त रखी है, शर्त ये रखी है कि पहले हम कोर्स का पढ़ेंगे, देन उसके बाद फिर हम ये सारे टॉपिक्स कवर करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आज का आपका जो नया चैप्टर शुरू होने जा रहा है वो चैप्टर है कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर भाई ये कौन है, क्यों हमसे ये पंगे लेने आया है, इसकी दिक्कत क्या है, तो ये सारी बात आज हम कर लेंगे। प्यारे बच्चों, आपको याद होगा आपने जब रियल नंबर्स पढ़ा था टेंथ क्लास में, तो आपने देखा कि आपने रैशनल नंबर पढ़ा, कौन है जिसके नीचे भाई वन के अलावा वन हो या उसके अलावा कुछ भी हो, जीरो छोड़कर, ठीक है। मतलब p अपॉन में q का फॉर्म होना चाहिए, लेकिन q is not equal to zero होना चाहिए। तो ये सारे आपके कौन थे भाई, ये सारे आपके कॉम्प्लेक्स नंबर थे। अच्छा, देन बच्चों आप लोगों ने फिर क्या पढ़ा कि रियल नंबर होते क्या है, दुनिया के सारे number one two minus one minus five three minus five root two root two बटा टू रूट थ्री अपॉन में फोर, इस तरीके कोई सा भी नंबर ले लो, दुनिया का कोई सा भी नंबर ले लो, जितने भी नंबर आप लिखते हो सारे रियल नंबर हैं। ये सब बातें हम लोगों ने छोटी क्लासों में पढ़ा। अच्छा, अब जब छोटी क्लासों में हम लोगों ने इतनी नॉलेज इकट्ठी कर ली, तो आप लोगों के सामने कई बार एक ये फिगर बनी होगी, रूट के अंदर माइनस का नंबर, इस रूट के अंदर माइनस की डिजिट, ये फिगर कई बार आपके सामने आई होगी, ठीक है। अगर आपको याद कराऊं मैं, टेंथ क्लास के अंदर एक चैप्टर हुआ करता था क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और होता भी है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और उसमें आपने एक टॉपिक पढ़ा था कि when d is not, when d is less than zero then they they don't, they have no real roots, they have no real roots. हमने ये पढ़ा था कि भाई अगर d की वैल्यू जीरो से छोटी आ जाती है तो उसके कोई भी रियल रूट्स नहीं होंगे। ये हमने कहां पढ़ा था बच्चों, हमने पढ़ा था कहां पर, ये हमने पढ़ा था बच्चों टेंथ क्लास के फोर्थ चैप्टर में, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में। और जीरो से छोटा मतलब क्या होता है, माइनस का नंबर। और d जो था वो जब हम x निकालते थे बच्चों तो कुछ फॉर्मूला इस प्रकार का बनता था, और आपको अच्छे से पता है कि d की वैल्यू अगर माइनस में आ जाए, d की वैल्यू अगर माइनस में आ जाए, d की वैल्यू अगर माइनस में आ जाए तो क्या होगा भाई, वो नो रियल रूट्स देगा। वो क्या देगा? नो रियल रूट्स देगा, मतलब इसका कोई भी रियल रूट नहीं बनेगा। तो जब रियल रूट नहीं बन रहा है तो जा क्या रहा है भाई, ये क्वेश्चन बना क्यों? जब आंसर ही नहीं निकाल सकते तो बना क्यों क्वेश्चन? क्योंकि अगर कोई क्वेश्चन बना है तो उसके पीछे कोई ना कोई स्पेसिफिक आंसर या कोई ना कोई ऐसा करीब करीब आंसर पक्का आता है जिसे हम लोग किसी ना किसी फॉर्म में जरूर कन्वर्ट कर लेते हैं। तो वही नंबर है कॉम्प्लेक्स नंबर, जब हमें रूट के अंदर एक माइनस की डिजिट मिल जाती है, रूट के अंदर माइनस की डिजिट मिल जाती है, तो इसी को हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं। और इसी के जरिए हम लोग सॉल्व कर करके कई सारे टॉपिक को भाई हम सॉल्व करते चलते हैं और नई नई चीजों को जानते चलते हैं। ठीक है, अब जब भी अब आप हम अब जब हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ ही रहे हैं तो बात करते हैं कि आखिरकार कॉम्प्लेक्स नंबर हमसे क्या चाहता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ध्यान से देखिए, सबसे पहली बात, कॉम्प्लेक्स नंबर, कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो प्यारे बच्चों आप इसे जरा ध्यान से देखिए, कॉम्प्लेक्स नंबर को आप जरा ध्यान से देखिए। आप क्या देखेंगे कि प्यारे बच्चों हम इसे इस माइनस ए को क्या मैं ए इंटू माइनस वन लिख सकता हूं? हाँ जी बिल्कुल लिख सकते हैं। क्या हम इसे सेपरेट सेपरेट कर सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं। तो बच्चों अब याद रखिए, कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर इस फॉर्म में तो होएगा ही होगा और हम उसको इस प्रकार से ब्रेक कर सकते हैं। तो बच्चों ये रूट ए है तो ये रूट ए ही रहेगा, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों ये रूट का अं-, अंदर जो माइनस वन की डिजिट है, इस पूरे को हम एक सिंबल बनाते हैं आयोटा, यानी कुछ आई जैसा बना देते हैं। ठीक है, रूट माइनस वन, और ये हम बना देते हैं आई जैसा, जिसका नाम होता है आयोटा। क्या नाम होता है? आयोटा। अब इसी के लिए आपको कुछ कंडीशन सीखनी है और इसी प्रकार हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट करते चले जाएंगे। मतलब जब भी किसी के साथ आयोटा देखो तो समझ जाओ कि भाई वो minus under root minus one से मल्टीप्लाई हो रहा है। यानी जब भी हम लोग आई के या ये जब भी हम लोग किसी के भी साथ किसी भी रियल डिजिट के साथ आयोटा को देख लेंगे तो वो कॉम्प्लेक्स नंबर कहलाएगा। पहली बात ये समझेंगे आप लोग, जब भी किसी रियल नंबर के साथ हम आयोटा देख लेंगे तो अपने आप क्या समझ लेंगे कि अब भाई वो रियल नंबर नहीं रहा, अब वो क्या बन चुका है, कॉम्प्लेक्स नंबर बन चुका है। और उस आयोटा का मतलब क्या है? उस आयोटा का मतलब अंडर रूट माइनस वन है।
लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, जब मैं इसी आयोटा का स्क्वायर कर दूँगा तो यहाँ पे क्या फॉर्मेशन होगी आप अच्छे से जानते हैं। स्क्वायर से रूट कटेगा minus one, it means iota square की वैल्यू कितनी होती है बच्चों, माइनस का वन होता है। क्या होता है, माइनस का वन। और इसी तरह बच्चों, अगर मैं, मैं इस बात को तो जानता ही हूँ, अगर मैं बोथ साइड, ये हो गई कंडीशन नंबर फर्स्ट, ये कंडीशन नंबर सेकंड, ये कंडीशन नंबर थर्ड, हाँ जी, अगर मैं इसी तरह दोनों का क्यूब कर दूँ तो बच्चों आयोटा क्यूब मुझे क्या मिलेगा, देखिए ध्यान से देखिएगा। इस रूट, रूट माइनस वन का क्यूब का मतलब क्या है कि इसको मैं ऐसे तीन बार मल्टीप्लाई कर दूँ, सही बात है, और आयोटा क्यूब। तो बच्चों under root minus one, under root minus one क्या बनेगा, माइनस वन, ये बचपन से सीखते आ रहे हैं, इनटू में under root minus one iota cube, तो माइनस वन तो माइनस वन ही रहेगा। अंडर रूट माइनस वन किसके बराबर होता है, आयोटा के, तो इसका मतलब इसको मल्टीप्लाई करेंगे आयोटा, और आयोटा क्यूब की वैल्यू किसके बराबर होती है बच्चों, माइनस आयोटा के बराबर होती है। पहले कुछ कंडीशन सिखा रहा हूं वो सीखेंगे। आयोटा बराबर होता है अंडर रूट माइनस वन के, आयोटा स्क्वायर बराबर होता है माइनस वन के, जबकि आयोटा क्यूब बराबर होता है माइनस आयोटा के। अच्छा, अब इसी प्रकार हम जानते हैं भाई ये फोर्थ कंडीशन के लिए ये है हमारे पास, ये तो है ही। अब मैं क्या करूँगा, अब पावर मैं फोर तक लेके जाऊँगा। अब मैं पावर कहाँ तक लेके जाऊँगा, फोर तक, ठीक है। अच्छा, अब अगर इसे ध्यान से देखा जाए, इसे ध्यान से देखा जाए तो पावर फोर का मतलब क्या है, पावर फोर का मतलब क्या है भाई, इस वाले पार्टी को, इस वाली पार्टी को, हाँ जी, minus one, minus one, minus one, minus one, चार बार लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? क्यों नहीं लिखेंगे, क्यों लिखेंगे? क्योंकि इसकी पावर चार है और ये आयोटा की फोर। हाँ भाई, दो बार मल्टीप्लाई करोगे माइनस वन, दो बार मल्टीप्लाई करोगे माइनस वन, सही बात है बच्चों। और minus one multiply minus one plus का वन, तो इसका मतलब क्या हुआ, आयोटा की पावर फोर की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। आयोटा की पावर फोर की वैल्यू क्या आ गई, वन। अब बच्चों हमें सिर्फ यहीं तक सीखना है, पावर फाइव सिक्स सेवन एट सीखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब भी किसी की पावर सॉल्व करते करते वन आ जाए तो उसके बाद वो हमेशा रिपीट होने लगती है, उसके बाद वो हमेशा क्या होने लगती है, रिपीट होने लगती है। ये आप आगे कंपटीशन के, ठीक है, रिमाइंडर थ्योरम वगैरह में सीखेंगे, ठीक है। तो बच्चों ये क्या है कि हमने देखा कि जब हम लोग इसे यानी कि सॉल्व करके वन पे ले आए तो अब आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो रिपीट हो जाएगा। तो बस ये आपको कुछ बेसिक टर्म सिखाई गई हैं जिसे याद रखना बहुत जरूरी है। वो क्या है कि आयोटा किसके बराबर होता है, Minus under root minus one के। किसके? अंडर रूट माइनस वन। जबकि आयोटा स्क्वायर किसके बराबर होता है? माइनस वन के। आयोटा क्यूब किसके बराबर होता है? माइनस आयोटा के। जबकि आयोटा की पावर फोर किसके बराबर होता है? वन के। तो बच्चों जल्दी से इसको नोट करो, फिर मैं आपको बताता हूं कि आखिरकार कॉम्प्लेक्स नंबर को लिखा किस तरीके से जा सकता है। तो उतारिए जल्दी से। उम्मीद करता हूं आपने ये नोट कर लिया होगा। चलो देखेंगे बच्चों, अब आप लोगों के लिए मैं यहां पे हेल्प के लिए आयोटा की value minus under root minus one, iota square की value minus one, iota cube की वैल्यू माइनस आयोटा और आयोटा फोर की वैल्यू वन, ये लिख देता हूं ताकि आपको याद रहे। ठीक है। अच्छा अब बच्चों देखो, अब सबसे पहले मैं आप लोगों को आयोटा सॉल्व करना सिखा रहा हूं कि आखिरकार आयोटा वगैरह को सॉल्व किया कैसे जाता है। देन हम स्टैंडर्ड फॉर्म पढ़ेंगे। हम क्या पढ़ेंगे? स्टैंडर्ड फॉर्म। या चलो एक काम करो, पहले स्टैंडर्ड फॉर्म पढ़ लो। क्या कर लो? पहले स्टैंडर्ड फॉर्म पढ़ लो। अब आता है बच्चों क्या, कॉम्प्लेक्स नंबर को हमेशा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा जाता है। अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म क्या चीज है, तो ध्यान से देखेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म क्या चीज है। ठीक है बच्चों, स्टैंडर्ड फॉर्म जो होता है वो लिखा जाता है कुछ इस तरीके से, ए प्लस में बी आयोटा या आयोटा बी। कुछ लोग आयोटा बी लिख लेते हैं, कुछ लोग बी आयोटा लिख लेते हैं, बात एक ही है। ठीक है, वैसे कंडीशन यही सही होती है। ठीक है, अगर लेकिन अगर आप बी आयोटा भी लिख दोगे तो गलत नहीं है। ठीक है, बात एक ही है। ठीक है, चलिए, बस बुक में ऐसा दिया हुआ है तो लोग कहते हैं नहीं ऐसे ही लिखो, कई टीचर्स भी बोलते हैं, लेकिन अगर आप बी आयोटा लिख दोगे तो कोई गलत नहीं है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। ठीक है, अच्छा तो ए प्लस में आयोटा बी या बी आयोटा कैसे भी लिख सकते हैं। अब ये क्या चीज है भाई, क्या चक्कर है इसका, तो ध्यान दीजिए, जब भी आप इसको ए प्लस में आयोटा बी के रूप में लिख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि ये जो ए है ना, ये जो ए है ये आपका रियल नंबर है, ये आपका क्या है, रियल नंबर, मतलब हर हाल में आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, रियल है। लेकिन प्लस आयोटा बी जो आया है ना, ये आपने अपनी तरफ से एक इमेजिनरी नंबर जोड़ा है। तो बच्चों ये बी यहां पे क्या कर रहा है, इमेजिनरी नंबर है। कौन सा नंबर है, इमेजिनरी नंबर है। तो बच्चों ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से देखिएगा कि आयोटा से पहले जो भी नंबर आ रहा है वो आपका रियल नंबर है, जबकि बी पे जो भी आ रहा है वो एक इमेजिनरी नंबर है। स्पेलिंग शायद हो सकती है गलत हो, ठीक है, तो नजरअंदाज करना। बाकी ये है बच्चों कि क्या आयोटा के साथ बी है तो वो आपका कौन है, इमेजिनरी नंबर है, जबकि ए जो है वो कौन है, वो रियल नंबर है। तो प्यारे बच्चों आपको ये बात ध्यान रखनी है और समझनी है कि कॉम्प्लेक्स नंबर को हमेशा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा जाता है और स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर हमेशा एक नंबर रियल नंबर होता है और आयोटा के साथ वाला नंबर इमेजिनरी नंबर होता है। तो इस बात को आपको समझना होगा कि कॉम्प्लेक्स नंबर को हर हाल में ऐसे ही लिखा जाता है। अब रीजन आता है क्यों लिखा जाता है, तो उसके लिए मैं आपको कुछ क्वेश्चंस करवाता हूं, अपने आप पता चलेगा कि आखिरकार ऐसा कराने का रीजन क्या है, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई होगी, इसे नोट करो फटाफट, नोट कर लो इसे, ठीक है। अब देखेंगे क्वेश्चन, अब देखेंगे क्वेश्चन। अब जैसे हाँ जी 5.1 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि 1 से लेके 10 तक क्वेश्चन दिए गए हैं और उसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख के दिखाना है। ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, 1 से लेके 10 तक क्वेश्चन दिए गए हैं जिसमें आपको स्टैंडर्ड फॉर्म सॉल्व करना है और क्वेश्चन दिया गया है आपको फर्स्ट का, ये नहीं, नहीं फर्स्ट का नहीं, फर्स्ट ही है, 5 आयोटा 3 अपॉन 5 और ये आयोटा यही दिया गया है, सॉरी माइनस थ्री है। अच्छा <clears throat> कई के बुक्स में माइनस होता है, कईयों के में नहीं होता है, तो बच्चों आप ना अपने बुक के अनुसार ही चलना। अब जैसे मैंने यहाँ माइनस ले लिया, कईयों के बुक में माइनस नहीं होता है, मैंने देखा ही है, ठीक है, तो वो बिना माइनस के कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, बात एक ही है, ठीक है, बस क्या है माइनस का फर्क होगा। तो अच्छा अब इसको सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करें बच्चों, देखिए पहले 5 से 5 तो कट जाएगा, ठीक है, तो यहां बचा 1 आयोटा और यहां बचा माइनस का 3 आयोटा, तो डिजिट को डिजिट से, आयोटा को आयोटा से मल्टीप्लाई करो, माइनस थ्री को 1 से माइनस थ्री, आयोटा को आयोटा से तो आयोटा का स्क्वायर माइनस थ्री। हाँ जी आयोटा के स्क्वायर की वैल्यू बताओ कितनी है, माइनस का 1, तो यहां आ जाएगा माइनस का 1 और ये बन गया माइनस माइनस प्लस थ्री। लेकिन बच्चों लिखना कौन से फॉर्म में था, स्टैंडर्ड फॉर्म में। और स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है? A plus B iota. क्या होता है? A plus B iota. तो भाई देखो ए, क्या ए के साथ यहाँ पे कोई भी नंबर है बताओ मुझे, क्या कोई, सॉरी, कोई भी आयोटा है यहाँ पे? ए की जगह पे कोई भी आयोटा है? नहीं, तो इसका मतलब ये रियल नंबर होगा, और बी वाली यहाँ पे कोई टर्म है नहीं, तो अपनी तरफ से हम जोड़ेंगे जीरो आयोटा, और यही, सॉरी, यही आपका क्या बना, यही आपका कॉम्प्लेक्स नंबर बना थ्री प्लस में जीरो आयोटा, क्योंकि जीरो हमने यहाँ पे क्या किया है, इमेजिन किया है, तो ये हमारा इमेजिनरी नंबर है। और बच्चों कॉम्प्लेक्स नंबर को हम लोग जेड से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? जेड से। तो z is equal to three plus में जीरो आयोटा। ये जीरो आयोटा मैंने क्यों लिया? क्योंकि मेरे पास जो रिजल्ट आया था वो रियल नंबर का आया था, लेकिन स्टैंडर्ड फॉर्म में मुझे इमेजिनरी नंबर भी चाहिए, इसलिए जब इमेजिनरी नंबर है ही नहीं तो मैं उसे क्या लेट करूंगा, जीरो आयोटा। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। आयोटा की पावर नाइन प्लस आयोटा की पावर नाइनटीन, तो ये लेट कर लो भाई जेड के बराबर, हाँ भाई जेड के बराबर, हाँ जी। अब क्या करेंगे, कंसीडर, कंसीडर या कंसीडर क्या करना है छोड़ो ना, जेड बराबर। अच्छा अब देखो मेरी बात को ध्यान से सुनना, यहां आपको क्या दे रखा है, आयोटा की पावर नाइन और आयोटा की पावर नाइनटीन। लेकिन बच्चों जब मेरी आपसे डिस्कशन हुई थी अभी थोड़ी देर पहले, तो मैंने आपसे कुछ बातें की थी। क्या बातें की थी कि बच्चों आयोटा की पावर फोर के बाद वैल्यू रिपीट होने लग जाएगी, आयोटा की पावर फोर के बाद वैल्यू क्या होने लग जाएगी, रिपीट होने लग जाएगी। इसलिए हम लोग मैक्सिमम पावर कहां तक सॉल्व करते हो गए, फोर तक। लेकिन भाई यहां तो एक गड़बड़ हो गई, यहां तो भाई नाइन पावर आ गया, नाइनटीन पावर आ गया, तो क्या करें? तो घबराने की बात नहीं है, फोर के बाद रिपीट होता ही है, कोई दिक्कत नहीं। तो हम क्या करेंगे, हम नाइन को डिवाइड करेंगे, किससे करेंगे, फोर से। अब ये ध्यान रखना, क्योंकि मुझे पता है कि फोर के बाद हर हाल में डिजिट रिपीट हो रही है, तो फोर से जो भी बड़ा पावर आएगा आयोटा का, फोर से जो भी बड़ा पावर आएगा किसका, आयोटा का, मैं उसे तुरंत फोर से डिवाइड कर दूंगा, क्योंकि उसके बाद जितना होगा रिपीट अपने आप आ जाएगा। तो बस ये नाइन है, नाइन को फोर से डिवाइड कर दो, तो फोर टू जा एट और यहां बना बच्चों वन। तो देखो ध्यान से देखेंगे भाई, मैं इसको फोर इंटू टू, अब याद करो, आपको याद है A is equal to B into Q plus R, याद है? ये A हुआ करता था, ये B हुआ करता था, ये Q और ये R। तो यानी A की जगह पे नाइन, B की जगह पे फोर, Q की जगह पे टू प्लस R की जगह पे क्या, वन। तो क्या मैं बच्चों इस नाइन को ऐसे लिख सकता हूं, याद करो, हाँ जी कैसे लिख सकता हूं, आयोटा डिवाइड किससे किया है, फोर से, जिससे डिवाइड किया है उसके ऊपर ब्रैकेट, जिससे जो आपका क्वोशंट आया है, आंसर आया है, वो इसकी पावर। ध्यान से सुनना मैं क्या कर रहा हूं। मैंने नाइन को डिवाइड किया फोर से, जिससे डिवाइड करूंगा वो आयोटा के ऊपर, डिवाइड करके जो आंसर आएगा वो उस पूरे की पावर बनेगा, और डॉट जो भी रिमाइंडर बचेगा उतनी ही पावर का आयोटा उसके मल्टीपल में लगा दूंगा। उसके किसमें लगा दूंगा? मल्टीपल में। और सॉल्व करूंगा तो वापस नाइन आएगा। क्यों? फोर टू जा एट, ठीक है, फोर टू जा एट, और एट और वन कितना होता है? नाइन। क्यों? क्योंकि जब बेस सेम है तो पावर क्या होती है? ऐड होती है। प्लस नाइनटीन है, नाइनटीन को भी फोर से डिवाइड करो, हाँ जी, फोर फोर जा सिक्सटीन अपॉन में थ्री, तो बस बात खत्म। आयोटा की पावर फोर किससे डिवाइड किया है? फोर से। आंसर कितना आया है? फोर। तो भाई जिससे डिवाइड किया है वो इसके ऊपर, आंसर जो आया है वो इसके ऊपर, और जो बच गया रिमाइंडर वो साथ में आएगा। वो कहां पर आएगा? साथ में आएगा। बस बात खत्म। हाँ जी, आयोटा की पावर फोर की वैल्यू वन, वन का square dot iota plus iota की पावर फोर की वैल्यू वन, फोर, आयोटा के क्यूब की वैल्यू माइनस आयोटा, तो वन का स्क्वायर वन होता है, तो वही वन मल्टीप्लाई में आयोटा, आयोटा, आयोटा की पावर फोर भी क्या होता है, सॉरी वन की पावर फोर भी क्या होता है, वन होता है, और ये माइनस आयोटा, तो जेड बराबर iota plus minus minus iota, ये तो कट गया जीरो। अब भाई इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, रियल नंबर जब जीरो है तो आयोटा का जीरो, यानी कि भाई स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या आया, zero plus zero iota. Standard form में क्या आया, जीरो प्लस जीरो आयोटा। कोई दिक्कत नहीं। चलो अब एक क्वेश्चन और देखो, थर्ड क्वेश्चन। हम्म थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। लेट कर लेता हूं जेड के बराबर आयोटा की पावर माइनस थर्टी नाइन। ओहो हो, ये तो बड़ा ही अद्भुत क्वेश्चन है। कोई दिक्कत नहीं भाई, हम बचपन से सीखते आ रहे हैं। क्या सीखते आ रहे हैं कि भाई जब भी ए की पावर m, ए की पावर माइनस एम हो, अगर उसे वन के नीचे ले जाया जाए तो प्लस का हो जाता है। नाइन्थ क्लास में सीखा था, नाइन्थ में क्या सेवन्थ में ही सीखा है। नीचे करेंगे वन अपॉन में आयोटा की पावर थर्टी नाइन, वन अपॉन में आयोटा की पावर थर्टी नाइन। अब मैंने क्या बताया था कि जब भी आयोटा की पावर चार से बड़ी आ जाए, आयोटा की पावर किससे बड़ी आ जाए, चार से बड़ी आ जाए, उसे तुरंत डिवाइड कर दो। तो चार नेम छत्तीस बच गया तीन, तो बस बात खत्म। वन अपॉन में आयोटा को डिवाइड किससे किया, फोर से, आंसर कितना आया नाइन, बचा कितना थ्री।
आयोटा की पावर फोर क्या होता है? वन। आयोटा का क्यूब क्या होता है? Minus iota. जेड बराबर वन, और ये क्या हो गया भाई? वन वन की पावर नाइन वन ही रहेगा, तो ये आ गया माइनस का आयोटा, माइनस ऊपर जाएगा, ये रहा। अब क्या करें भाई, अब हम क्या करें, तो हम एक काम करेंगे, क्या याद रखना, असल में आयोटा होता क्या है? आयोटा होता है रूट का नंबर। आयोटा क्या होता है? रूट का नंबर। और आपको पता है कि जब भी फ्रैक्शन में रूट आ जाए, अपॉन में रूट आ जाए, तो हम रैशनलाइज करते हैं। हम क्या करते हैं? रैशनलाइज करते हैं। तो इसी प्रकार जब भी अपॉन में आयोटा दिख जाए तो रैशनलाइज कर दो, रैशनलाइज कर दो, यूजिंग रैशनलाइजेशन, रैशनलाइजेशन यूज करो, आयोटा से मल्टीप्लाई, आयोटा से डिवाइड, तो माइनस का iota, iota into iota, iota का स्क्वायर, माइनस आयोटा, आयोटा का स्क्वायर कितना होता है बच्चों? माइनस का वन, वन से वन कट गया, जेड बराबर आयोटा। लेकिन आपको तो पता है किस फॉर्म में लिखना है, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। तो बच्चों इमेजिनरी नंबर तो है लेकिन रियल नंबर नहीं है, तो रियल क्या लेंगे? Zero plus one iota, zero plus one iota, क्योंकि जीरो ए है और वन बी है। चलो सॉल्व करो इसे, सॉल्व करो, जल्दी से नोट करो इसे, फिर मैं आप लोगों को आगे कराता हूं। नोट कर लिया होगा बच्चों आपने। चलिए मैं आपको अगला क्वेश्चन कराता हूं। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फोर दिया आपको three seven plus seven iota plus iota seven plus seven iota, ये दिया हुआ है, ठीक है। तो भाई ये जेड बराबर अंदर मल्टीप्लाई करो, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन आयोटा, इसे करो seven iota plus seven iota into iota, iota का स्क्वायर, यानी हमने सबसे मल्टीप्लाई कर दिया। तो बस क्या बनेगा, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और seven, twenty eight iota, seven iota का स्क्वायर कितना होता है बच्चों, माइनस का वन, ये हमने अभी अभी सीखा है। तो twenty one plus twenty eight iota minus seven, तो z twenty one minus seven fourteen plus twenty eight iota, ये तो बहुत ही सिंपल सा था। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव करना है, सिक्स करना है, सेवन करा देता हूं। One by three plus seven iota upon में थ्री प्लस फोर प्लस में वन आयोटा अपॉन में three minus minus four by three plus iota, ये है भाई, ठीक है। चलो तो पहले वही लेट कर लेंगे इसको जेड के बराबर, सॉल्व करो बच्चों, बेस सेम है, जब नीचे सेम तो ऊपर भी सेम होगा, प्लस इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन, फिर आपको पता ही है कैसे होगा क्रॉस मल्टीपल, थ्री को फोर से करेंगे ट्वेल्व, वन को वन से करेंगे वन आयोटा, अपॉन नीचे को नीचे से करेंगे थ्री, माइनस माइनस फोर, या एक काम करो इस माइनस को अंदर ले जाओ तो minus minus plus four by three और ये माइनस का आयोटा। अब फिर से वही वाली बात, नीचे बेस सेम है तो ऊपर वाली पार्टी भी सेम ही होगी, ये तो हम बचपन से सीखते आ रहे हैं। Plus four by three minus iota. हाँ जी सॉल्व करते हैं अब। हाँ भाई वन और प्लस ट्वेल्व तो जेड बराबर थर्टीन, सेवन और one plus eight iota upon में three plus four by three minus iota, यही है। अब एक काम करो, क्या काम करो भाई, इस थ्री को एक बार इसके नीचे ले लो और एक बार इसके नीचे कर सकते हैं ना ऐसे हम सेपरेट, बिल्कुल कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, बिना आयोटा वालों को एक साथ रख लेते हैं और आयोटा वालों को एक साथ रख लेते हैं।
सॉल्व करेंगे, बेस सेम है तो ऊपर का हिस्सा भी सेम होगा, प्लस इसमें हम क्या करेंगे भाई, इसको इससे करेंगे एट आयोटा, थ्री को इससे करेंगे माइनस थ्री आयोटा, नीचे को नीचे से करेंगे थ्री, जेड बराबर थर्टीन और सेवन, सेवनटीन बाय थ्री, एट में से थ्री गया फाइव आयोटा अपॉन में थ्री, और यही हमारा क्या है बच्चों, स्टैंडर्ड फॉर्म है। यही हमारा क्या है बच्चों, स्टैंडर्ड फॉर्म है। समझ में आई बात? फटाफट नोट करो, फिर एट्थ कराता हूं। चलो बच्चों देखो, आपने कर लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। वन माइनस आयोटा की पावर फोर, देख रहे हो, वन माइनस आयोटा की होल पावर फोर। तो हाँ जी कैसे सॉल्व करें इसको? ठीक है जी करते हैं। क्या मैं इसको वन माइनस आयोटा का whole square dot one minus iota का होल स्क्वायर लिख सकता हूं कि नहीं? देखो करने को तो मैं डायरेक्ट फॉर्मूला भी लगा सकता हूं, लेकिन फिर आपको एक दिक्कत होगी, क्या दोबारा फॉर्मूला आपको याद करवाऊं, तो इससे बेटर है फॉर्मूला याद करने से अच्छा है एक्सपेंड कर दो। ठीक है, अब देखो अब मेरे लिए आसान हो गया, ए माइनस बी का होल स्क्वायर दिख रहा है तो बस वन का स्क्वायर प्लस आयोटा का square minus two A B, फिर इसी तरह डॉट है बीच में, तो A square plus B square minus two A B, चलो भाई, तो वन तो वन रहेगा, आयोटा का स्क्वायर तो माइनस वन हो जाता है, सही बात है, टू आयोटा, वन तो वन रहेगा और आयोटा का स्क्वायर क्या हो जाता है माइनस वन, ये टू आयोटा रहेगा। तो क्या बना ये one minus one minus two iota, one minus one minus two iota, one से वन कैंसिल, वन से वन कैंसिल, तो जेड बराबर minus two iota minus two iota, तो हाँ जी minus minus plus two two जा फोर आयोटा, तो जेड आ गया जीरो प्लस में फोर आयोटा। ये हमारा क्या आ गया स्टैंडर्ड फॉर्म, ये हमारा क्या आ गया स्टैंडर्ड फॉर्म। कोई दिक्कत? चलो एट्थ हो गया। इसी तरीके से बच्चों अगर मैं बात करूं नाइन्थ की और टेंथ की, तो मैं टेंथ वाला आपको कराना चाहूंगा, मैं टेंथ क्वेश्चन आपको कराना चाहूंगा। वही लेट कर लो जेड बराबर minus two minus iota upon में थ्री का क्यूब। देखो क्या है क्यूब। अब देखो अगर सिर्फ बीच में माइनस रहता तो हम फिर कोई दिक्कत नहीं था, ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा के हम कर देते। लेकिन बच्चों समस्या यह आ रही है कि मैं इसे अगर माइनस कॉमन ले लूं तो अंदर टू प्लस में आयोटा अपॉन में थ्री बचेगा कि नहीं बचेगा, जल्दी बताओ, बचेगा ना। अब देखो इस माइनस कॉमन लेने का मतलब यह होता है कि ये माइनस का वन है, ये क्या है माइनस का वन है, और माइनस के वन का क्यूब करोगे तो आपको पता ही है कि माइनस का ही आएगा वो, माइनस के वन का क्यूब क्या होगा माइनस का ही होगा। तो बस बात खत्म, माइनस इसमें लगा दो फॉर्मूला ए प्लस बी का होल क्यूब। क्या होता है formula, A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square, ठीक है। माइनस तो ऐसे ही रहेगा, एट आयोटा क्यूब अपॉन में थ्री, थ्री इंटू टू टू जा फोर इंटू आयोटा अपॉन में three plus three into six into iota का स्क्वायर अपॉन में थ्री का स्क्वायर नाइन, क्योंकि आयोटा का स्क्वायर होगा तो थ्री का भी स्क्वायर होगा। अच्छा थ्री से थ्री कैंसिल, एट प्लस आयोटा का cube minus iota, four iota plus six into, हाँ भैया तो काट लो, थ्री टू जा थ्री थ्री जा, टू इंटू आयोटा का square minus one by three. बस अब क्या करना है, आयोटा वालों को एक साथ और बिना आयोटा वालों को एक साथ, तो ये आठ, ये बिना आयोटा वाला माइनस टू बाय थ्री, ये एक यूनिट में आएंगे, प्लस फोर आयोटा और ये माइनस वाला, तो माइनस आयोटा अपॉन में थ्री, इसे एक यूनिट में सॉल्व कर दो। सॉल्व करेंगे तो क्या बनेगा, थ्री को एट से twenty four minus two one, two को वन से टू और ये थ्री, प्लस इसके नीचे कुछ नहीं है तो भी बस इसको इससे तो ट्वेल्व आयोटा, इसको इससे आयोटा, और नीचे को नीचे से थ्री आयोटा, ठीक है, थ्री आ गया। अब सॉल्व कर दो, क्या बनेगा, माइनस ये कितना है बारह बटे में, सॉरी बाईस बटे में तीन, और ये कितना है ग्यारह आयोटा बटे में तीन। अब यही आपका क्या है स्टैंडर्ड फॉर्म, यही आपका क्या है स्टैंडर्ड फॉर्म। कर लो सिंपल। तो मतलब सिंपल आपने देखा हमने क्या कि बस माइनस कॉमन लेके बाहर किया, उसके बाद मैंने क्या लगाया है, मैंने फॉर्मूला लगाया और सॉल्व करके रख दिया। और सॉल्व भी कैसे किया, जो हमें वैल्यू पता थी वो सारी वैल्यू रख दी। Iota cube minus iota, iota square minus one, जो कट रहा है काटा, सॉल्व करके आंसर आपके सामने, ठीक है। तो बच्चों इसी के साथ आपका ये टॉपिक खत्म होता है कि भाई स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करें। आपको कुछ क्वेश्चन दे रहा हूं मैं करने के लिए, जैसे क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया, ठीक है, फाइव हो गया, सिक्स हो गया, ये हो गया, और एक क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी ट्राई करना, ठीक। उसके बाद मैं नेक्स्ट क्लास में आप लोगों को मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स सिखाऊंगा और साथ ही साथ कुछ पोलर फॉर्म के बारे में भी बताऊंगा। तो आज की क्लास बच्चों मैं यहीं खत्म करता हूं, ठीक है। और ये जितनी भी जरूरी चीजें थी आज हमने कर ली, ठीक, बेसिक बेसिक, और नेक्स्ट क्लास में इससे आगे बढ़ेंगे हम। तो चलिए आज की कहानी यहीं खत्म करते हैं।